Hello friends, welcome to the Success Kendra. Friends देखिए, आज इस वीडियो में हम लोग Bihar SSC third CGL vacancy 2022 यानी कि Sachivalaya sahayak भर्ती 2022 के लिए पिछले 12 सालों में Bihar SSC के द्वारा जितने भी Science के यानी कि विज्ञान के प्रश्न पूछे गए हैं 2011 से लेकर के अब तक, उनमें से टॉप 55 यानी कि 55 प्रश्नों को इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे। Science का हमारा प्रीवियस ईयर का यह तीसरा वीडियो है। ऑलरेडी मैंने दो वीडियो आपको कवर करा दिया है, अगर आपने उसको नहीं देखा है तो देख लीजिएगा, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। चैनल पर अगर आप पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर दबा लीजिएगा, ताकि जब भी Bihar SSC third CGL vacancy 2022 से संबंधित कोई भी इंपॉर्टेंट वीडियो अपलोड किया जाए तो उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास पहुंच जाए। तो चलिए फ्रेंड्स, बिना देरी किए हुए सेशन आज का स्टार्ट करते हैं। फ्रेंड्स प्लीज़ पहले वीडियो को लाइक कर दीजिए और जब सेशन समाप्त होगा तो इसे कम से कम एक ग्रुप में जहां कहीं भी आप हैं, चाहे व्हाट्सएप ग्रुप हो, फेसबुक ग्रुप हो या टेलीग्राम ग्रुप हो, वहां पर इसको जरूर शेयर कर दीजिएगा। देखिए फ्रेंड्स, यहां पर प्रत्येक प्रश्न के नीचे आपको लिखा मिल जाएगा कि यह प्रश्न किस वर्ष पूछा गया है। मैं आपको बता दूं कि इस वीडियो में हम लोग पिछले 12 वर्षों में Bihar SSC के द्वारा जितने भी एग्जाम कंडक्ट करवाए गए हैं, चाहे वह टेन प्लस टू लेवल का इंटर लेवल का एग्जाम हो या फिर ग्रेजुएशन लेवल का, जैसे कि फर्स्ट सीजीएल हुआ और सेकंड सीजीएल हुआ, उसमें जितने भी प्रश्न Science के पूछे गए हैं, Bihar SSC के टेन प्लस टू लेवल के भी Science को मैंने इंक्लूड किया है और साथ ही साथ जो सीजीएल का एग्जाम हुआ है फर्स्ट और सेकंड, उनके भी Science के प्रश्नों को मैंने इसमें इंक्लूड किया हुआ है। ये हमारा Science का तीसरा वीडियो है। इससे पहले मैंने दो वीडियो आपको कवर करा दिया था, छोटा-छोटा मैंने वीडियो में कवर करवाया हुआ है ताकि बहुत ज़्यादा समय आपका न लगे और बहुत आसानी से आप इनको रिवीजन कर लें, इसीलिए दो वीडियो मैंने ऑलरेडी अपलोड कर दिया है। यह तीसरा वीडियो है, अगर आपने उसको नहीं देखा है तो ज़रूर देख लीजिएगा, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। और इसी प्रकार से मैंने हिस्ट्री, पॉलिटी और ज्योग्राफी को भी कवर कराया हुआ है, उसको भी ज़रूर देख लीजिएगा। देखिए प्रश्न पढ़ेंगे कि प्राकृतिक गैस का मुख्य अवयव है। आंसर अगर आपको पता है तो आप आंसर कमेंट में देकर के बताते चलेंगे। राइट आंसर इसका क्या हो जाएगा, मीथेन हो जाएगा। मीथेन का फॉर्मूला सी एच फोर होता है और मीथेन को मार्स गैस भी कहा जाता है, ठीक है, इसको भी आप ध्यान रखेंगे, ठीक है, पूछा जाता है। चलिए अगला प्रश्न है और वीडियो के लास्ट में अपना अपना स्कोर जरूर कमेंट करके बताएंगे, ठीक है। 55 क्वेश्चन इस वीडियो में हम कवर करेंगे। देखिए अधातुएं सामान्यतः विद्युत की कुचालक होती हैं, बिल्कुल सही बात है, परंतु ग्रेफाइट विद्युत का सुचालक है, इसका कारण क्या है यह आपसे पूछा गया। देखिए ग्रेफाइट जो है ये कार्बन का अपरूप है, ये आपको पता है, ठीक है। और देखिए इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, ग्रेफाइट विद्युत का सुचालक होता है क्योंकि इसमें शिथिलताबद्ध इलेक्ट्रॉन होते हैं। ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। वहीं अगर हम ग्रेफाइट की यूज की बात करें, इसका इस्तेमाल कहाँ कहाँ पर होता है, तो पेंसिल के लेड बनाने में होता है, लुब्रिकेंट यानी कि स्नेहक के रूप में होता है और न्यूक्लियर रिएक्टर में मॉडरेटर के रूप में इसका इस्तेमाल किया जाता है। तो इन सभी पॉइंट्स को आप ध्यान रखेंगे।
नेक्स्ट क्वेश्चन है कि वातावरण में सर्वाधिक प्रचुर गैस इसमें से कौन सी है? तो सबसे प्रचुर मात्रा में नाइट्रोजन होता है, लगभग 78% नाइट्रोजन पाया जाता है, 21% ऑक्सीजन पाया जाता है और कार्बन जो है कार्बन डाइऑक्साइड, इसको ध्यान रखेंगे ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है, 0.03% पाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेंगे कि निम्न में से कौन परमाणु संरचना के सिद्धांतों से संबंधित नहीं था। सभी ऑप्शन को ध्यान से पढ़िए, थोड़ा सा समय लीजिए, सोचिए, फिर आंसर दीजिएगा। देखिए इसका right answer option number D हो जाएगा क्यूरी। ठीक है, क्यूरी जो है मैडम क्यूरी, इन्होंने रेडियम की खोज किया था और इनको दो बार नोबेल प्राइज़ दिया गया, एक बार फिजिक्स के लिए और दूसरी बार इनको केमिस्ट्री के लिए। 1903 में, यहाँ मैं लिखता हूँ 1903 में इनको रेडियो एक्टिविटी के लिए दिया गया था नोबेल प्राइज़ और एक बार 1911 में जो है इनको रेडियम की शुद्धिकरण और पोलोनियम की खोज के लिए दिया गया था। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा कि बर्ड्स अभिक्रिया, बर्ड रिएक्शन, इससे प्राप्त करने हेतु प्रयुक्त होती है। किसको प्राप्त करने हेतु बर्ड्स रिएक्शन का प्रयुक्त किया जाता है? तो राइट आंसर इसका एल्केन हो जाएगा। ठीक है, देखिए एथिल ब्रोमाइड को ईथर की उपस्थिति में सोडियम धातु के साथ जब अभिक्रिया कराई जाती है तब जो है ब्यूटेन प्राप्त होता है। ब्यूटेन क्या है? ब्यूटेन एल्केन ग्रुप का है और इसे, इसे ही हम लोग बर्ड्स रिएक्शन कहते हैं, बर्ड्स अभिक्रिया। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेंगे कि सिरके का पीएच मान लगभग होता है। यहाँ देखिए लगभग शब्द लगा हुआ है तो ये 2.4 से लेकर के 3.4 के बीच में होता है पीएच मान। यहाँ पर देखिए 3 दिया गया। अच्छा 7 जो होता है उदासीन विलयन का पीएच मान होता है, खाने वाला जो नमक है NaCl उसका पीएच मान होता है और जो शुद्ध पानी है उसका पीएच मान भी 7 ही होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेंगे कि मशरूम क्या है। मशरूम जो है एक कवक है। Option number D right answer हो जाएगा। अच्छा कवक का अध्ययन क्या कहलाता है? तो कवकों का जो अध्ययन है इसको माइकोलॉजी कहा जाता है। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा कि लक्स इसकी इकाई है। लक्स जो है यह किसकी इकाई है? तो देखिए लक्स जो है यह प्रदीप्ति की इकाई है। ठीक है, अच्छा एक कैंडेला है, कैंडेला पूछा जाता है, थोड़ा सा यहाँ कंफ्यूजन होता है लेकर के। तो कैंडेला जो है यह ज्योति तीव्रता की यानी कि ल्यूमिनस इंटेंसिटी की इकाई है। ताप की इकाई क्या है? केल्विन है, द्रव्यमान का किलोग्राम है और बल का न्यूटन है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा कि एक नैनोमीटर बराबर है, तो एक nanometre ten to the power minus nine metre हो जाएगा इसका राइट आंसर। अगला प्रश्न है कि किस कोयले में कार्बन की मात्रा अधिकतम होती है? अधिकतम कार्बन की मात्रा एंथ्रासाइट में होती है। ठीक है, यह सबसे उच्च किस्म का कोयला होता है और जो सामान्य किस्म का कोयला है ये बिटुमिनस होता है और जो निम्न किस्म का जो सबसे खराब मतलब कहिए जिसमें सबसे कम कार्बन की मात्रा होती है वो कौन सा है फ्रेंड्स बताइए? तो ये पीट है। चलिए उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है कि शरीर के किस अंग की खराबी से मधुमेह रोग का प्रकोप होता है? तो ये आपको पता है मधुमेह स्रावित इंसुलिन जो होता है यह कहाँ से स्रावित होता है? तो पैनक्रियाज से। ठीक है, और पैनक्रियाज का यानी कि अग्नाशय का जो लैंगरहैंस की दीपिका का बीटा सेल है वहीं से यह स्रावित होता है। तो ऑप्शन नंबर इसका बी राइट आंसर हो जाएगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा कि तारों का रंग निर्भर करता है। तारों का जो रंग है यह तारों के तापमान पर निर्भर करता है। Option number A right answer हो जाएगा। ध्यान रखेंगे यह दूरी पर निर्भर नहीं करता है, ठीक है, यहाँ पर दूरी भी दिया गया है तो ऐसा नहीं, इनके तापमान पर निर्भर करता है। अगला प्रश्न है कि आयोडीन टेस्ट का प्रयोग किसकी उपस्थिति जांचने के लिए होता है? आयोडीन टेस्ट का बताइए। देखिए फ्रेंड्स, आयोडीन स्टार्च परीक्षण एक रासायनिक प्रतिक्रिया है जिसका उपयोग स्टार्च की उपस्थिति के लिए किया जाता है और आयोडीन टेस्ट की सहायता से सब्जियों में कार्बोहाइड्रेट की उपस्थिति का भी परीक्षण किया जाता है। तो यहाँ देखिए कार्बोहाइड्रेट हो जाएगा इसका राइट आंसर। अगला प्रश्न कि निम्नलिखित में से कौन विटामिन ए का सर्वोत्तम स्रोत है? विटामिन ए का रासायनिक नाम रेटिनॉल होता है, ध्यान रखेंगे, ठीक है। गाजर इसका राइट आंसर हो जाएगा। उसके बाद देखिए जब बैरोमीटर का पारा अचानक गिर जाए तो यह किस बात का द्योतक है? तो राइट आंसर हो जाएगा इसका आंधी या झंझावत की संभावना। ऑप्शन नंबर यहाँ पर सी राइट आंसर हो जाएगा। देखिए यह सेकंड सीजीएल पीटी 2015 में पूछा गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्न में से कौन सा ब्लड ग्रुप सर्वव्यापक ग्राहिता यूनिवर्सल रेसिपीटर है? तो ये ब्लड ग्रुप ए बी है, इसको यूनिवर्सल डोनर कहा जाता है, ठीक है। ब्लड ग्रुप ओ को ब्लड ग्रुप की खोज किया था किसने? तो कार्ल लैंडस्टीनर ने किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा कि एक लोहे की गेंद पारद या मरकरी एचजी से, यहाँ देखिए सिंबल भी दिया गया है, भरी बाल्टीन में गिराई जाती है तो क्या होगी? तो जब लोहे की गेंद को मरकरी से भरी बाल्टीन में गिराई जाती है तो यह क्या होगा? पारे की सतह पर तैरेगी। क्यों तैरेगी? तो इसका जो होता है घनत्व इस्पात का यानी कि लोहे का घनत्व पारे की घनत्व की तुलना में काफ़ी कम होता है, इसीलिए यह पारे या पारद की सतह पर तैरेगी। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि डेसिबल का प्रयोग निम्नलिखित में से किसके मापन के लिए होता है? तो ये ध्वनि की तीव्रता। Option number C right answer इसका हो जाएगा। कैल्शियम की आवश्यकता निम्न में से किस निमित्त है? तो देखिए मांसपेशियों के कार्य करने में के लिए भी, हड्डियों के विकास के लिए भी और खून जमने के लिए भी। तो उपरोक्त सभी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि कार की बैटरी में किसका इस्तेमाल होता है इसमें से? तो कार की बैटरी में जो है किसका इस्तेमाल होता है? सल्फ्यूरिक एसिड का। सल्फ्यूरिक एसिड यहाँ पर देखिए ऑप्शन नंबर ए में दिया गया है H two S O four, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है कि गहरा जामुनी यौगिक पदार्थ जो एंटीसेप्टिक एवं डिसइंफेक्टेंट की तरह उपयोग होता है वो कौन सा है इसमें से? तो ये पोटेशियम परमैंगनेट है। यहाँ पर देखिएगा potassium permanganate K M N O four जो होता है इसका फॉर्मूला होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि लाइपेज द्वारा वसा के जलीय अपघटन पर मिलता है, बताइए इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा फ्रेंड्स? तो देखिए इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो आपका हो जाएगा वसीय अम्ल तथा ग्लिसरॉल प्राप्त होता है, ठीक है। वसीय अम्ल और ग्लिसरॉल हो जाएगा ऑप्शन नंबर इसका बी राइट आंसर। उसके बाद देखिए कार का एक पहिया जो सड़क पर चल रहा है, अब इसमें से देखिए सारे घर्षण जो हैं जितने प्रकार के वो दिए गए हैं और पूछा गया है कि मतलब उनकी मात्रा सबसे ज़्यादा, फिर उससे कम, फिर उससे कम, ठीक है। तो आपको पता है कि जो घर्षण बल होता है वो सतहों की प्रकृति जो होती है उस पर निर्भर करता है, और जो स्थैतिक घर्षण है वो उसका मान सबसे ज़्यादा होता है। स्थैतिक घर्षण का, फिर हो जाएगा गतिज घर्षण का और रोलिंग घर्षण का। तो ये वाला जो क्रम दिया गया है ये सही दिया गया है, एक बार पढ़ लीजिए ठीक से। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, सेल्सियस पैमाने में पाँच डिग्री फ़ारेनहाइट बराबर होता है। यहाँ पर देखिए सेल्सियस पैमाने पर पूछा गया है, फ़ारेनहाइट का यहाँ पर जो है दिया गया है मान, और आपसे पूछा गया है सेल्सियस पैमाने पर। तो अगर फॉर्मूला आपको पता है तो बहुत आसानी से आप इसको सॉल्व कर लेंगे। C equal to C upon five equal to कितना होता है, F minus thirty two upon nine होता है। अब यहाँ एफ के जगह पर यहाँ फाइव पुट कर दीजिए, यहाँ फाइव दिया गया है, यहाँ चलिए फाइव मैं पुट कर देता हूँ। अब देखिए यहाँ पर आप यहाँ फाइव है माइनस थर्टी टू है, तो इसको फर्दर सॉल्व करेंगे तो C upon five equal to ये कितना हो जाएगा, माइनस ट्वेंटी सेवन हो जाएगा। बत्तीस में से पाँच जाएगा तो यहाँ पर माइनस आएगा, माइनस ट्वेंटी सेवन और नाइन है, तो यहाँ पे फिर ये एक बार नौ तिरे के सत्ताईस होता है, तो सी इक्वल टू कितना हो जाएगा, देखिए ये क्रॉस मल्टीप्लिकेशन करेंगे, यहाँ माइनस है ध्यान रखना आपको, तो ये माइनस पंद्रह डिग्री हो जाएगा। तो यहाँ देखिए ऑप्शन नंबर डी में दिया गया है, ठीक है, माइनस पंद्रह डिग्री। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा कि सिद्धांत जो यहाँ पर दिया गया है ये किसका है, तो ये आपको देख करके ही पता चल गया होगा कि ये हाइजेनबर्ग का अनिश्चितता का सिद्धांत है, ठीक है, अनसर्टेनिटी प्रिंसिपल हाइजेनबर्ग का। ऑप्शन नंबर इसका बी राइट आंसर हो जाएगा। उसके बाद देखिए भूख लगने पर कोई व्यक्ति सर्वप्रथम उपयोग करता है अपनी किसका इसमें से, तो ये करेगा ग्लाइकोजन। ग्लाइकोजन जो है यह कहाँ संचित रहता है, तो लीवर में, यकृत में, ठीक है, और इसी का उपयोग जो है किया जाता है सर्वप्रथम भूख लगने पर। इनमें से कौन एक प्रोटीन नहीं है बताइए, तो इसमें से प्रोटीन जो नहीं है ये लिम्फोसाइट हो जाएगा। लिम्फोसाइट जो है क्या है, ब्लड सेल है। नेक्स्ट क्वेश्चन है विषाणुओं में होता है, तो विषाणु जो होता है उनमें आरएनए भी होता है और डीएनए भी होता है, लेकिन कोई विषाणु एक साथ आरएनए और डीएनए नहीं होगा, या तो वो आरएनए होगा या फिर वो डीएनए का होगा। तो यहाँ तो या, या तो आरएनए या फिर डीएनए, ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। देखिए यदि एक व्यक्ति एक समतल दर्पण की तरफ भी चाल से चलता है तो उसे दर्पण में अपना प्रतिबिंब इस चाल से अपनी ओर आता प्रतीत होगा। तो देखिए फ्रेंड्स आपको याद होगा यहाँ पर देखिए समतल दर्पण दिया गया है, यदि कोई व्यक्ति भी चाल से दर्पण की ओर चलता है समतल दर्पण में, तो उस दर्पण में अपना प्रतिबिंब वह टू भी चाल से अपनी ओर आता प्रतीत होता है, उसको टू भी हो जाएगा इसका राइट आंसर। अच्छा, किसी वस्तु का समतल दर्पण में पूरा प्रतिबिंब देखने के लिए दर्पण की लंबाई वस्तु की लंबाई की कम से कम आधी होनी चाहिए, ठीक है। एक और पॉइंट ध्यान रखिएगा, यदि आपतित किरण को नियत रखते हुए दर्पण को थीटा डिग्री एंगल पर अगर हम घुमाएं तो परावर्तित किरण टू थीटा जो होगा डिग्री कोण पर घूम जाएगी, इसको भी आप ध्यान रखेंगे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर कि कौन सा समीकरण चार्ल्स के नियम को प्रकट करता है, चार्ल्स के नियम को प्रकट करता है बताइए। तो देखिए फ्रेंड्स चार्ल्स का नियम क्या है, स्थिर दाब पर किसी गैस की नियत मात्रा का आयतन उसके परम ताप का समानुपाती होता है। तो यहाँ पर देखिएगा ऑप्शन नंबर इसका सी राइट आंसर हो जाएगा। क्लियर? जो आयतन है यह क्या है? टेम्परेचर के समानुपाती है, डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा कि संपर्क विधि किसके निर्माण में प्रयोग होती है? तो संपर्क विधि का जो है यहाँ पर प्रयोग होता है किसके निर्माण में? तो सल्फ्यूरिक एसिड जो होता है उसके व्यावसायिक स्तर पर उत्पादन के लिए, तो H two S O four इसका राइट आंसर हो जाएगा। पहाड़ों पर नाकों से रक्त निकलने का प्रमुख कारण क्या है? तो वहाँ पर क्या होता है? वायुमंडलीय दाब कम होता है, वायुमंडलीय दाब का घटना, ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। संक्रामक रोग और बाह्य प्रभाव से शरीर की रक्षा करने वाली कोशिका कौन सी है? तो ये आपको पता है यह कोशिका डब्ल्यू बी सी है, ठीक है, जिसको कि सफ़ेद रक्त कणिका कहा जाता है और इसको एक और नाम से जाना जाता है, मैंने कई बार आपको बताया है ल्यूकोसाइट्स के नाम से, तो ये आप जरूर याद रखेंगे, option number A right answer हो जाएगा। अगला प्रश्न है कि क्लोरोफिल में कौन सा तत्व पाया जाता है? तो ये मैग्नीशियम पाया जाता है। पेप्टिक अल्सर के लिए कौन जिम्मेदार है? पेप्टिक अल्सर जो होता है यह क्या है? तो पेप्टिक अल्सर जो है ध्यान रखेंगे फ्रेंड्स, एक तरह का घाव होता है और हेलिकोबैक्टर पाइलोरी जो है इसके लिए जिम्मेदार होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विद्युत अलार्म में मुख्यतः कौन सा सेल प्रयोग होता है? तो इसमें लेक्लांजी सेल का इस्तेमाल किया जाता है। अगला प्रश्न कि प्लाज्मा का मुख्य तत्व क्या है? अच्छा, रक्त में जो है प्लाज्मा पाया जाता है और कुल रक्त का 55% जो होता है लगभग प्लाज्मा होता है और प्लाज्मा में सबसे ज़्यादा जल होता है। सोल्डर किस अयस्क का मिश्रण होता है? सोल्डर बना होता है टीन और सीसा का। ऑप्शन नंबर ए होगा राइट आंसर इसका। जिस प्रकार से मत्स्य विज्ञान मछलियों के अध्ययन से संबंधित है उसी प्रकार जरा विज्ञान संबंधित है, तो जरा विज्ञान संबंधित है उम्र वृद्धि के अध्ययन से। ऑप्शन नंबर इसका डी हो जाएगा राइट आंसर। किसी भी प्रश्न में अगर आपको डाउट है तो आप कमेंट करके बताइएगा। वातावरण में कार्बन डाइऑक्साइड का प्रतिशत क्या है? अभी मैंने बताया था आपको zero point zero three percent, ठीक है। सबसे ज़्यादा नाइट्रोजन होता है अठहत्तर प्रतिशत और ऑक्सीजन जो होता है इक्कीस प्रतिशत लगभग होता है। प्राचीन भूगर्भिक चट्टानों की आयु को मापने के लिए किसका इस्तेमाल किया जाता है? तो इसका जो सबसे उपयुक्त आंसर होगा ये पोटेशियम आर्गन डेटिंग होगा। Option number D right answer हो जाएगा। अगर आपको डाउट है तो आपके हाथ में मोबाइल है, आप सर्च करके भी देख सकते हैं, ठीक है। Option number D potassium argon dating, भूगर्भिक प्राचीन भूगर्भिक चट्टानों की आयु मापने के लिए इसी का इस्तेमाल किया जाता है। उसके बाद कि सिरका को किसकी सहायता से तैयार किया जाता है? तो इसमें से कौन सा हो जाएगा राइट आंसर? एसीटोबैक्टर एसिएटी से। ऑप्शन नंबर इसका सी हो जाएगा राइट आंसर। देखिए कौन सा प्रोटीन साधारण प्रोटीन का एक उदाहरण है, तो इनमें से कौन सा है फ्रेंड्स? तो ये ग्लोबुलिन है। अच्छा, ग्लोबुलिन मानव रक्त में प्रोटीन का एक समूह है या लीवर में प्रतिरक्षा प्रणाली द्वारा जो है निर्मित होता है। और ग्लोबुलिन लीवर में कार्य, लीवर के कार्य रक्त के थक्के जमने और संक्रमण से लड़ने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है। चलिए अगला प्रश्न है कि किस तरंग का प्रयोग रक्तविहीन सर्जिकल ऑपरेशन के लिए किया जाता है?
तो सबसे ज़्यादा अगर हम बात करें तो अल्ट्रासोनिक का इस्तेमाल किया जाता है, लेकिन इंफ्रासोनिक का भी इस्तेमाल किया जाता है। तो यहाँ इंफ्रासोनिक दिया हुआ है, option number B right answer हो जाएगा, ठीक है। अल्ट्रासोनिक का इस्तेमाल सबसे ज़्यादा होता है, तो इसको भी आप ध्यान रखना आपको, ठीक है। लेकिन ऑप्शन में अल्ट्रासोनिक नहीं है, इंफ्रासोनिक है, तो ऑप्शन नंबर बी पर हम टिक कर देंगे। उसके बाद देखिए टॉर्च में किस सेल का प्रयोग होता है, तो टॉर्च में जो है ड्राई सेल का, शुष्क सेल का प्रयोग किया जाता है। श्वेत रक्त कणिकाओं की औसत जीवन अवधि कितनी होती है डब्ल्यूबीसी का, तो ये पाँच से सात दिन होता है। आरबीसी का पूछेगा तो कितना होगा, बीस से एक सौ बीस दिन। गर्म सूप स्वादिष्ट होता है, कारण क्या है, तो गर्म सूप का पृष्ठ तनाव जो होता है कम होता है, इसका पृष्ठ तनाव कम हो जाता है, इसीलिए यह स्वादिष्ट होता है। अगला प्रश्न कि कौन सी रासायनिक घटना है, इसमें से रासायनिक घटना पूछा गया है। रासायनिक परिवर्तन, भौतिक परिवर्तन आपने पढ़ा होगा, तो दूध से दही बनना, ऑप्शन नंबर इसका सी राइट आंसर हो जाएगा। बाकी सभी भौतिक घटना है, ये रासायनिक घटना है। चलिए उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है कि जल, सल्फ्यूरिक अम्ल, कांच और कार्बन डाइऑक्साइड के अपवर्तनांक यहाँ क्रमशः दिए गए हैं। जल का दिया गया है one point three three, sulphuric अम्ल का 1.43, कांच का 1.53 और कार्बन डाइसल्फाइड का 1.63। प्रकाश की गति न्यूनतम होगी। अब यहाँ ध्यान देंगे, बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, प्रकाश की गति न्यूनतम पूछा गया, तो जिसका अपवर्तनांक सबसे ज़्यादा है उसमें प्रकाश की गति न्यूनतम होगी। तो ये सबसे ज़्यादा अपवर्तनांक किसका है, कार्बन डाइसल्फाइड का है। यहाँ पर देखिए इसी में जो है प्रकाश की गति न्यूनतम होगी, option number A right answer हो जाएगा। वहीं अगर पूछता इसमें से कि प्रकाश की गति अधिकतम किसमें होगी, तो जिसका सबसे कम है, यानी कि सबसे कम यहाँ जल का है, इसमें प्रकाश की गति अधिकतम हो जाएगी। तो इस तरह से आप याद रखेंगे, न्यूनतम पूछा गया है यहाँ पर, तो न्यूनतम जिसका अधिकतम अपवर्तनांक है कार्बन डाइऑक्साइड, कार्बन डाइसल्फाइड, इसी में जो है प्रकाश की गति न्यूनतम होगी। गुरुत्वाकर्षण जी का मान कितना हो जाएगा, तो नाइन पॉइंट यहाँ देखिए एट मीटर यहाँ पर पर सेकंड स्क्वायर हो जाएगा। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, ध्वनि की गति भी और माध्यम का घनत्व पी के मध्य यह संबंध है, तो यह जो रिलेशन होता है यह आपका ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा इसका राइट आंसर, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा कि एक्स किरणों का उपयोग क्रिस्टल संरचना अध्ययन के लिए किया जाता है, इसका कारण क्या है। पहले आप सभी ऑप्शन को एक बार देखिए, ठीक है। अच्छा, एक्सरे की खोज किसने किया था, रॉन्टजन ने किया था। एक्सरे में हाई एनर्जी विद्युत चुंबकीय विकिरण होता है, ध्यान रखेंगे एक्सरे किरणों की तरंग दैर्ध्य तथा क्रिस्टल के अंतर परमाणुक की दूरी का परिमाण की कोटि समान होती है। ऑप्शन नंबर इसका बी हो जाएगा राइट आंसर, ठीक है। इसीलिए जो है एक्सरे का उपयोग क्रिस्टल संरचना के अध्ययन के लिए किया जाता है। अगला प्रश्न करेंगे, नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा कि सीमेंट के ग्राइंडिंग प्रक्रम के अंतर्गत क्लिकर चूर्ण में जिप्सम मिलाने का उद्देश्य क्या है, तो जो सेटिंग की दर है उसको मंदित करना। ऑप्शन नंबर यहाँ पर डी हो जाएगा इसका आंसर। अच्छा, सीमेंट की खोज किसने किया था, जोसेफ एस्पेडन ने किया था। चलिए अगला प्रश्न है कि किस कारण समुद्र नीला दिखाई देता है, इसका आंसर आपको कमेंट करके बताना है और अपना स्कोर बता दीजिए, वीडियो को लाइक कर दीजिए।